आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस नई प्रस्तुति में मैं आपकी होस्ट पूनम गुलेछा आप सबका हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। आज हम बात करने वाले हैं भाषा। भाषा एक ऐसा खूबसूरत माध्यम है जिससे आप और मैं बातें कर सकते हैं, अपने विचारों को व्यक्त कर सकते हैं और अपनी बातों का आदान प्रदान कर सकते हैं। पर आज की जो युवा पीढ़ी है ये बात करती है यो, व्हाट्सएप, कैसे हो, लॉल, आर ओ एफ एल। ये ऐसी, ये ना हिंदी है ना इंग्लिश है, ये एक मेल है दोनों भाषाओं का जिसे हम हिंग्लिश कहते हैं। पर भाषा की जो प्योरिटी है, जो शुद्ध भाषा है, जो उसका सही उच्चारण है, वो सुनने में जितना मधुर लगता है, वो सुनने में जितना मज़ा आता है, आज ऐसे बहुत कम लोग रह गए हैं जो भाषा की उस प्योर फॉर्म को आगे लेके जा रहे हैं, भाषा की इस प्योरिटी को मेंटेन करने के लिए अपना सारा जीवन व्यतीत कर देते हैं। हमारी ये एक सार्थक कोशिश है चमेली के माध्यम से कि हम ऐसे एक्सपर्ट्स को, ऐसे भाषा प्रेमियों को आप तक, आपसे मिलाएं, आपके विचारों को, उनके विचारों को आप तक लेकर जाएं और भाषा के माध्यम से इन विचारों का आदान प्रदान चलता रहे। ऐसे ही एक एक्सपर्ट, भाषा के प्रति अपना प्रेम रखने वाली, हिंदी भाषा के प्रति अपना प्रेम रखने वाली, आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर कामेश्वरी। नमस्ते मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है दूरदर्शन के स्टूडियो में।
नमस्ते। धन्य धन्यवाद।
आपने पीएचडी करी हुई है हिंदी में, आपने संस्कृत में और हिंदी में भी अपना एमफिल किया है।
जी।
भाषा के प्रति ये जो आपका प्रेम है, आप बच्चों को पढ़ाती भी थी, आप हिंदी डिपार्टमेंट की अध्यक्ष रही हैं भवन्स कॉलेज सैनिकपुरी की में आप प्रोफेसर रही हैं।
जी। जी।
तो और आप मतलब आप कितनी सारी किताबें लिख चुकी हैं, कई सारे पुरस्कारों से आपको नवाजा गया है, कविताएं भी आप लिखती हैं। ऐसी कोई चीज़ है जो आप नहीं करती हैं? <laughs> भाषा के प्रति आपका ये जो प्रेम है, आपका जो आपका ये संस्कृत और हिंदी के प्रति, इसकी जर्नी के बारे में बताइए, कहाँ से शुरू हुई, किस तरह से आपने सोचा कि अब मैं हिंदी में आगे आ, अपना प्रेम लेके जाना चाहती हूँ?
अ, नमस्ते। बहुत बहुत धन्यवाद आपका कि आपने हमें यहाँ पे बुलाया। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो आज तक तो वैसे बहुत सारी बातें होती रही, मगर ये यात्रा जो है जहाँ से शुरू हुई और कहाँ कैसे चल रही है, ये शायद पहला मौका है मुझे कि इस तरह से मैं बोल पाऊँ आप लोगों के समक्ष।
जी। अरे वाह! जी।
तो अगर मेरी यात्रा के बारे में पूछा जाए तो हाँ, ये बहुत लंबी यात्रा है।
जी।
और बचपन से ही पता नहीं क्यों एक तरह से भाषा के प्रति लगाव बहुत था।
अरे वाह!
और मेरे नाना जी जो थे वो संस्कृत के पंडित थे।
वाह!
तो माँ को लगता था कि हमेशा ये संस्कृत क्यों नहीं पढ़ लेती, परंतु जैसे कहते हैं ना कि कहीं ना कहीं कोई ना कोई एक घुमाव आ जाता है, एक ठहराव आ जाता है।
अच्छा। <laughs> जी।
ठहराव तो नहीं कहूँगी, परंतु चलते चलते अचानक रास्ते ने एक नया मोड़ ले लिया।
मोड़ ले लिया। जी।
तो उस मोड़ पर चलती हुई मैं university of Hyderabad, central university जिसे कहते हैं, वहाँ पे मैंने एमए में मेरा एडमिशन हुआ।
ji. जी। जी।
एमए के बाद एमफिल, एमफिल के बाद पीएचडी, इस तरह से लगातार मैं करती गई।
वाह! जी।
और इसके पीछे यदि कहा जाए तो जैसे कहते हैं ना कि अंग्रेज़ी में कहावत है, behind every successful man there is a woman.
अच्छा।
हाँ, मगर मैं कहूँगी कि मेरे सफलता के पीछे मेरे पति का हाथ है।
How nice.
और उन्होंने हमेशा से बहुत ज़्यादा प्रेरणा दी है, हमेशा आ, कहीं भी जाना है आना है तो वो हमेशा मेरे साथ रहे हैं।
जी।
तो उन्होंने कहा कि, और मेरे पिताजी की ये इच्छा थी कि मैं डॉक्टर बनूं, मेडिकल डॉक्टर।
जी, जी। अच्छा, मेडिकल डॉक्टर बट <laughs>
हाँ, मगर शायद भगवान को कुछ और ही राज़ी था, तो वो नहीं।
जी, पर डॉक्टर तो आप बनी, ये अ, डॉक्टरेट है।
हाँ, मगर डॉक्टरेट है ये। हाँ। <laughs> तो पीएचडी में डॉक्टरेट हुई, तो उन्होंने, मेरे हस्बैंड ने कहा कि अगर पिताजी की आपकी इच्छा है कि आप डॉक्टर बनो तो मेडिकल डॉक्टर नहीं तो कम से कम इस तरह से डॉक्टरेट कर सकते हो।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जब कदम रख रही थी तब ये कभी नहीं सोचा कि पीएचडी भी कर लूँगी, और जब पीएचडी हो गया तो लगता है कि जैसे बहुत कुछ हासिल कर लिया मैंने।
जी। जी।
और लगातार एक के बाद एक मैं मैं कहीं रुकी नहीं पूनम जी।
अरे वाह!
हाँ, अ, मैं हमेशा यही याद करती रहती हूँ कि जब मैं छोटी थी तब जब हम लोग पढ़ते थे तो एल के जी यू के जी वगैरह नहीं होते थे, तो सीधे फर्स्ट क्लास में ही एडमिशन देना होता था।
अच्छा। अच्छा।
और पिताजी क्योंकि रेलवेज़ में थे तो आमतौर पर हर दो साल में इधर उधर ट्रांसफ़र्स होते रहते हैं।
ट्रांसफ़र हो जाता था। जी।
तो वैसे ही करते करते मेरा जो क्लास वन था वो छूट गया, तो डायरेक्ट मेरा एडमिशन माँ ने सेकेंड क्लास में करवाया।
अच्छा। सेकंड क्लास जी।
और उस टाइम पे माँ को वो ये अंधविश्वास भी नहीं था कि ये मुहूर्त देखकर किसी क्लास में उनको लेके जाऊँ, पता नहीं कौन सी शुभ घड़ी थी कि जो सेकंड क्लास में मैं ज्वाइन हुई और बुक्स के साथ, पेंसिल के साथ जो मेरा जो सफ़र चला वो आज तक चलता चला आ रहा है।
<laughs> जी। जी। रुका नहीं कहीं।
That's an inspiration ma'am क्योंकि आ, मतलब भाषा के प्रति इतनी छोटी उम्र से जब आप अपने नाना जी को देख के इंस्पायर हुई हैं और घर वालों का भी इतना आपका सपोर्ट रहा है, टीचिंग की इतने नोबल प्रोफेशन में जब आप आई है, कई ज़िंदगियों को आपने अपनी मुस्कुराहट से, अपनी आवाज़ से जो आ, सींचा है और जो जहाँ तक आप लेकर आई हैं, I think वो बहुत काबिल तारीफ़ है।
या हम्म जी हम्म बहुत रहा। जी। हाँ।
एक बात आपकी इजाज़त हो तो मैं अपनी ऑडियंस को बताना चाहती हूँ कि आ, मेरा ये सौभाग्य रहा है कि ये हमारी टीचर, हमारी अध्यापिका रही रही है कॉलेज में, और जब भी ये हमसे कॉलेज में मिलती थी, इन्होंने आज तक हमें जो सीख दी है कि जब भी आप किसी से मिलो तो आप उनको बोलो सुप्रभात।
जी। जी।
मुझे इसी तरह से आज अपना शो शुरू करना चाहिए था, बट मैं ये ऑडियंस को बताना चाहती थी कि ये जैसे कॉलेज में दिखती थी आज भी वैसी ही है।
जी।
उनकी मुस्कुराहट, उनकी आवाज़, उनकी जो बुलंदी, उनका कॉन्फिडेंस, I think ma'am ये आ, ये आपकी पावर से आता है, मतलब आपकी जो जर्नी है, आपकी आपके भाषा को प्रति जो कॉन्फिडेंस है, उससे I think आपकी पर्सनालिटी में भी बहुत एक आ, हम इम्पैक्ट देखते हैं।
हाँ। हाँ।
तो आप ये बताइए कि किस भाषा के किस रूप से आपका ज़्यादा लगाव है, जैसे कविता हो गई, लेख हो गया, या फिर निबंध हो गए, टीचिंग को लेकर किस रूप से आपका ज़्यादा लगाव है, किस चीज़ में आप आगे जाना चाहती हैं?
हम्म। हम्म। हाँ, पूनम, आपने आपने मेरे सामने फिर एक बहुत बड़ा <laughs> अ, तो अगर मैं कहूँ कि बचपन से ही और हमेशा मैं खुश रहना मेरा एक टैगलाइन है कि मैं हमेशा खुश रहती हूँ, चाहे किसी भी परिस्थिति में रहूँ।
<laughs> वाह। जी। जी।
मुझे ये नहीं लगता कि आज ये कुछ हो गया है, मैं दुखी हो जाऊँ। थोड़ी देर के लिए बहुत मायूस तो हो जाती हूँ, अकेलेपन में रह जाती हूँ, तब कलम और कागज़ निकाल लेती हूँ, कुछ ना कुछ लिखने लगती हूँ।
जी। वाह। वाह।
और जब एक कविता बन पड़ती है तो लगता है कि हाँ, कुछ लिख लिया, आज का कोटा मेरा खत्म हो गया, हाँ, मेरा मन हल्का हो गया।
<laughs> आपका मन हल्का हो गया। वाह।
और लगातार वैसे देखा जाए तो मैं शोध लेख ज़्यादा लिखना पसंद करती हूँ, क्योंकि शोध में क्या होता है, आपके आपका ज्ञान कितना है, और आजकल वैसे देखा जाए तो सा, सारी चीज़ें आपको गूगल पे मिल जाएंगी।
अच्छा। जी। बिल्कुल।
एक जैसे टच स्क्रीन कहो कि एक क्लिक और सारा इन्फॉर्मेशन आपके हाथ में होता है।
<laughs> जी।
मगर मैंने शोध लेख वगैरह लिखते समय मैंने ये देखा है कि इन्फॉर्मेशन तो आपको मिल जाएगा, हर जगह हर तरफ आपको एक ही एक ही वैरायटी आपको दिखाई देगी।
जी। हम्म।
मगर वही यदि आप अपना शोध कार्य कर रहे हो, किताबें पढ़े पहले पढ़िए, जो ज्ञान आपने अर्जित किया उसे लीजिए, और जो किताबों में आपके वेब वेबसाइट्स में मिल रही हैं उसे देखिए।
जी। अच्छा।
फिर उस पर जब आप लिखना शुरू करते हो तो टोटली एक अलग सा ही रूप जो है आपका बनकर तैयार होता है।
अच्छा।
तो मैं नकल करने में बिल्कुल विश्वास नहीं करती हूँ, बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है।
जी। जी।
और मुझे लगता है कि जो इन्फॉर्मेशन पहले से ही है उसके बारे में हम क्या बताएँ, नई नए तरीके से क्या बताना।
<laughs> ट्रू।
मगर वही जब आप शोध करते हो तो बहुत सी चीज़ें उसके साथ लग जाती हैं।
जी।
तो अभी वैसे मैं सेवानिवृत्त हो गई हूँ दो वर्ष पूर्व, परंतु जब से मैं सेवानिवृत्त हुई लग रहा है कि अभी और साहित्य की ओर मेरा बहुत ज़्यादा झुकाव हो गया है।
जी। किस? अरे वाह!
अ, मैं अ, कम से कम पाँच या छः संस्थानों से जुड़ी हुई हूँ।
अच्छा।
समूह हैं जिनके साथ मैं लगी हुई हूँ।
जी।
एक है वैश्विक हिंदी संस्थान, ह्यूस्टन से है ये।
अच्छा। अच्छा।
एक है श्री रामचरित भवन और एक है तेलंगाना हिंदी साहित्य भारती और साहित्य समिति और सूत्रधार साहित्य की समिति और किस्से साहित्यकारों के, इस तरह के अनेक समूह हैं जिनके साथ मैं लगी हुई हूँ।
ओके। अरे वाह! अच्छा। जी। वाओ! जी।
एक तरह से ये कहिए कि कोरोना ने शायद यही सिखाया कि जहाँ पे तुम रुके वहाँ से तुम्हारे लिए एक और रास्ता हमने निकाल लिया है।
<laughs> बिल्कुल।
और कोरोना ने बहुत कुछ सिखाया है हमें।
जी।
तो तकनीकी रूप से भी मैं विकसित हुई हूँ और इतने सारे समूहों के साथ जुड़कर भी जब आप दूसरे बहुत बड़े-बड़े साहित्यकारों के साथ जब आप रूबरू होते हो, कुछ बोलो मत मगर जो समूह है उसमें जो लोग अपने-अपने विचार व्यक्त कर रहे हैं उनको आप देखते रहिए, तभी लगता है कि कितना हमारे अंदर कितना बदलाव आ रहा है और ये परिवर्तन मुझे लगता है होना ही चाहिए।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ऐसा भी कह सकते हैं कि आप पहले से शायद अब ज़्यादा और व्यस्त रहने लगी हैं और आपको इस हिंदी और संस्कृत की भाषा की सेवा करने का जो अवसर मिल रहा है, तो आप मतलब बहुत लकी हैं।
हाँ। हाँ।
और अ, कोरोना जैसी जो अ, एक नेगेटिव सिचुएशन या नेगेटिव जो बोल सकते हैं माहौल था, उसको किस तरह से आपने पॉज़िटिवली लिया अपनी अ, लाइफ़ को और सुधारने का, हि- अपनी भाषा के प्रति, अपने इस पैशन के प्रति अ, उसको आगे ले जाने का जो आपको अवसर मिला, उसको आपने बहुत खूबसूरती से अ अ, अपने अपने बेनिफिट के लिए <laughs> यूज़ किया।
हम्म। हाँ। हम्म। हाँ।
ये बहुत अ, अच्छा एक मैसेज है हमारी ऑडियंस के लिए कि आप हमेशा खुश रहना चाहती हैं, हमेशा मुस्कुराती रहती हैं, चाहे कैसी भी सिचुएशन हो।
हम्म। यस। हम्म।
तो अ, हमें ये भी बताइए कि किस तरह के आप आप स्टोरीज़ लिखती हैं, I think आपकी काफ़ी बुक्स भी प्रकाशित हुई हैं, आप कविताएँ भी लिखती हैं।
हम्म। हम्म। जी।
अगर आपके पास कुछ है तो हमें प्लीज़ सुनाइए, हम ज़रूर सुनना चाहेंगे आपके विचारों को।
हाँ। बस अभी जब आ रही थी सफ़र के दरमियान मैंने एक छोटा सा छोटी सी कविता लिख दी।
प्लीज़ सुनाइए।
<laughs> तो ये शायद मेरे अपने ही बारे में है।
<laughs> अच्छा।
हाँ, तो मैं हिंदी की सेवा में किस तरह लगी रही।
जी।
तो कहना चाहूँगी मैं, जीवन के सफ़र में, जीवन के सफ़र में हिंदी रही सदा उन्नत।
जीवन के सफ़र में हिंदी रही सदा उन्नत, परिवार सजाया आशियाँ बनाया उन्नत।
वाओ!
परिवार सजाया आशियाँ बनाया उन्नत, मीठे बोल सुरताल सजाए।
क्या बात है!
मीठे बोल सुरताल सजाए, सदा रहे अध्ययनरत। कर्मठ मेहनती परिश्रमी कहलाए। भाषा सीखते सिखाते शैलियाँ भी सीख गए।
वाओ!
भाषा सीखते सिखाते शैलियाँ भी सीख गए। कथा में व्यथा, कथा में व्यथा, कवित में ललित, संवाद में संवेदना व्यक्त करते गए।
जी। क्या बात है!
कविता, कथा, कहानी, चित्र चिंतन करते गए।
<laughs>
कामना यही है, बस कामना यही है, हिंदी हमारी और भी समृद्ध हो।
अच्छा।
हिंदी हमारी और भी समृद्ध हो, विश्व के पटल पर अंकित हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा हो।
Superb, superb.
जी। <laughs> कोरोना काल ने कैसे मेरे अंदर सकारात्मकता लेके आया, उसके बारे में मैं थोड़ी बहुत बातें बताना चाहूँगी कि कोरोना काल था और सब जगह से जैसे ठप पड़ गए थे, ऐसे लग रहा था थोड़े दिनों के लिए कि ज़िंदगी जैसे थम सी गई है, अब आगे क्या होगा, यही एक तरह का की निराशा थी।
बिल्कुल। जी। जी। जी।
तभी अचानक जैसे कहते हैं ना कि रे ए हाँ, एक आशा की एक किरण तो जागी और लोगों ने ये कहना शुरू किया कि अब तो तकनीकी का ही आगे ज़्यादा हाँ बोलबाला रहेगा।
रे ऑफ होप। किरण। <chuckles> बोलबाला रहेगा।
हमने कहा तकनीकी थोड़ी बहुत बातें तो मैं जानती थी कि मैंने लैपटॉप निकाला या डेस्कटॉप पे हम कैसे काम करते हैं, वर्ड डॉक्यूमेंट में फाइल को सेव करना, ये सारी बातें तो मैं जानती थी, पीपीटी बनाना भी मैं जानती थी, मगर मुझे लगा कि इतना होने से भी काफ़ी नहीं है ये, ये तो बहुत ही जैसे बेसिक्स हैं, इसके लिए तो बहुत ज़्यादा प्रयास करना पड़ेगा।
जी। जी। बेसिक, हाँ। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और तभी हमारी मुलाकात हुई थी, आ, मुलाकात क्या, वही समूह से हम जुड़े, माइक्रोसॉफ्ट के आ, दिल्ली बेस पे हैं, जिनका नाम है बालेंदु दधीच, बालेंदु शर्मा दधीच।
<chuckles> जी। ओके। जी।
वो मुझे लगता है कि पूरे अब तो विश्व में उनका बहुत बोलबाला हो गया है, तकनीकी रूप से बहुत ही समृद्ध।
अच्छा। जी।
और पहली बार मैंने किसी व्यक्ति को देखा जो अपनी तो तरक्की कर रहे हैं, अपने साथ साथ वो मानते हैं कि सब लोग मेरे साथ चलें।
जी। अरे वाह!
तो ऐसे मुझे कम लोग दिख, देखने को मिलते हैं।
जी।
यदि आपके पास कोई विद्या है आप उसे छुपा कर रखना चाहते हो, मगर बालेंदु जी से मैंने ये सीखा कि जो भी आपकी प्रतिभा है उसे आप व्यक्त करो, क्योंकि आपको देखकर चार लोग सीखेंगे, तो वही आपका विकास हुआ।
<chuckles> जी, जी। अच्छा। ट्रू। <chuckles> बिल्कुल।
जो आपकी विद्या है उसे तो कोई चुरा नहीं सकता है, प्रत्युत जो आप सिखाने का प्रयास कर रहे हो उसे देखते हुए चार लोग और सीखेंगे, तो समृद्धि तो दुगनी हो जाती है।
जी। जी। और विचारों का जैसे आदान प्रदान होगा, आप बैठ के अगर एक समूह में लोगों के साथ जब बातचीत करते हो तो कि उनके विचारों से आप भी कुछ सीख सकते हो, तो आपका तो विकास होगा ही, बट जब तक आप नहीं कुछ बताओगे तो सामने वाला भी खुलेगा नहीं।
हम्म। हम्म। सीख सकते हो। हाँ। हाँ। नहीं।
तो ये एक बहुत ही अगेन आपकी बातों से ये बहुत खूबसूरत मैसेज है हमारी ऑडियंस के लिए कि एक तो कम्युनिकेशन बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
अगेन भाषा का इसमें उपयोग होता है कम्युनिकेशन, तो जितनी आप अपने विचारों को कोई भी भाषा में आप उसका जब तक कम्युनिकेशन का जो चैनल है उसे अगर ओपन नहीं रखोगे तो खुद का विकास भी बहुत लिमिटेड रहेगा। तो ये बहुत खूबसूरत बात कही है आपने कामेश्वरी जी।
हाँ।
जी।
तो तभी से मैंने तकनीकी में फिर अपने आप को पारंगत करना शुरू किया और करते करते कभी ऐसे हो जाता है ना कि आ, कहीं दबाव पड़ जाता है, आप पे स्ट्रेस आ जाता है, तो स्ट्रेस भी आ गया और उसकी वजह से मेरा ये जो आ, सीधा राइट हैंड ये एकदम सुन्न पड़ गया।
अरे वाह। हाथ, जी जी। अरे
कम से कम मुझे आठ नौ महीने लगे इसे ठीक होने में।
My God.
और इतना मैंने ये इसकी हालत ऐसे हो गई थी कि एकदम ऐसे ऐसे करके हिलता रहता था, लिखना पढ़ना सब बंद हो गया।
लिखना, अरे बाप रे।
और अगर कहीं हस्ताक्षर करने होते थे तो मुझे कम से कम एक दो सेकंड पहले ही कलम अपने हाथ में लेनी होती थी और जब ये इस तरह की मैं क्रिया करती रहूँगी उसके बाद वो आता था। तो मैंने कहा जो भी मेरी तमन्नाएं थी, आशाएं थी, सपने थे कि मैं ये करूँगी वो करूँगी, मुझे लगा कि अचानक कहीं वो लुप्त प्राय तो नहीं हो रहे हैं, मुझे ये डर लगने लगा।
अच्छा। सब रुक हाँ। <laughs> जी।
और अकेले बैठे बैठे कभी मैं बहुत दुखी हो जाती थी। फिर मैंने बोला कि नहीं, धैर्य साहसे लक्ष्मी, इस तरह ऐसे थक हार कर बैठ जाएंगे तो नहीं काम चलने वाला है।
फैंटास्टिक,
फिर मैंने बालेंदु जी से ही मैंने ये भी सुना कि आपको लिख कर या हाथों से टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, आप वॉइस टाइपिंग भी कर सकते हो।
वाओ जी।
तो तब पहली बार मैंने जाना। फिर मैंने अपना मोबाइल निकाल के देखा, मैंने कहा अरे इसमें भी तो ये फीचर है जहाँ पे मैं वॉइस टाइपिंग कर सकती हूँ।
जी। <laughs>
फिर मैंने वर्ड डॉक्यूमेंट निकाल के देखा, उसमें भी वो व्यवस्था थी।
फीचर था जी।
और फिर उन्होंने बताया कि गूगल ड्राइव में भी आप वॉइस मैसेजिंग कर सकते हो, वॉइस टाइपिंग कर सकते हो।
जी।
फिर मैंने बोला ये तो जैसे अंधे को क्या चाहिए, बस दो आंखें।
<laughs> जी।
और फिर मैं शुरू हो गई, हाथ को मैंने एक तरफ रख लिया और फिर वॉइस टाइपिंग मैंने शुरू करना शुरू किया।
जी।
और मानिए विश्वास या अविश्वास पता नहीं, ऐसे लगा जैसे बस गाड़ी चलने लगी है, अब नहीं थमेगी कहीं भी गाड़ी। तो घर वाले भी कभी कभी मजाक कर लिया करते थे कि हमने सोचा कि तुम हाथों से तुम अभी थोड़ी दिन के लिए पंगु हो गई हो तो तुम थम जाओगे, तो मगर तुम तो मुंह से शुरू हो गई। मैंने कहा मुंह भी चला रही हूँ तो किसी अच्छे के लिए चला रही हूँ।
<laughs> बिल्कुल, बिल्कुल।
<laughs> और
बट आपने जो आपकी अ, ये टेम्परेरी जो आपका सेटबैक था, आपने उसको भी अपने अपने आप को अ, डाउन करने नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
मतलब आपने एक अल्टरनेटिव सोर्स निकाला अपने इस पैशन को आगे लेके जाने के लिए।
सोच लिया। हाँ।
आपने कहीं आप कहीं रुके नहीं, आप कहीं थमे नहीं।
नहीं।
अगेन ये अपने आप में बहुत काबिले तारीफ़ है।
जी।
नॉर्मली इंसान बहुत दुखी हो जाता है या फिर वेट करता है कि चलो ठीक होगा, ठीक होगा।
हम्म। हाँ।
बट मतलब मुझे लगता है कि कहीं आपका जब हाथ अ, अटेंशन डाइवर्ट हो गया उस हाथ से, आपके हाथ को भी लगा कि यार मुझे भी वापस आना चाहिए, अब मैं भी मिस कर रहा हूँ कामेश्वरी जी को।
हाँ। आना चाहिए। या
<laughs> तो
तो अभी मैं हाथ मुंह अ, दोनों तरह से मैं टाइपिंग कर सकती हूँ।
वे
और अ, मैं अ, जब से मैं सेवानिवृत्त हुई हूँ अ, पूनम जी, अभी मैं केंद्रीय हिंदी संस्थान बोयमपल्ली से जुड़ी हूँ।
अच्छा।
तो वहाँ पे अ, अध्यापक आते रहते हैं, जैसे महाराष्ट्र है, अंडमान निकोबार आइलैंड्स हैं, अ, खम्मम है, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना।
अरे वाह!
तो इस राज्य के जितने भी हिंदी टीचर्स होती हैं, तो जैसे मॉडल स्कूल है, उम, अ, स- अ, मॉडल स्कूल है, गुरुकुल स्कूल्स हैं, तो ये स- जितने भी स्कूल्स के हिंदी टीचर्स होते हैं वो अ, एक स- अ, टाइम सा- समय सारणी दी जाती है उनको, उसके हिसाब से वो लोग अ, पंजीकरण करवाते हैं और यहाँ पर अ, कक्षाएं जैसे ओरिएंटेशन होता है, नवीकरण पाठ्यक्रम के अंतर्गत उनको अ, हम लोग पढ़ाते हैं।
जी। जी। जी, जी, जी। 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 अच्छा। जी। अरे वाह!
तो केंद्रीय हिंदी संस्थान अ, की मैं हमेशा ऋणी रहूँगी कि उन्होंने मुझे वहाँ पे अ, एक रिसोर्स पर्सन के रूप में, भाषा अ, विशेषज्ञ के रूप में उन्होंने मुझे लिया है।
<laughs> वाओ! Very nice.
तो हर महीने जो भी कक्षाएं लगती हैं उसमें मैं जाती हूँ और वहाँ के अध्यापकों को, जो हिंदी के अध्यापक हैं, उनको मैं अ, ये जो तकनीकी जो बातें हैं ये सब मैं बताने का उनको प्रयास करती हूँ।
जी। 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 जी, जी।
उनकी जो व्याकरणगत जो शंकाएं होती हैं उनका निवारण करने का मैं प्रयास करती हूँ।
जी, जी।
तो अ, पहले होता था कि अ, छात्रों के साथ मैं रमी रहती थी, अ, अब आजकल मैं ज़रा अध्यापकों के साथ <laughs> या
अ, जी। <laughs> सही मायने में आपका प्रमोशन हुआ है। मतलब पहले आप बच्चों को पढ़ाती थी, तो आपका आपकी जो मुस्कुराहट, चेहरे की जो आपकी रौनक थी वो तो बनी रही।
हाँ।
बट अब आप बच्चों से ग्रेजुएट होके अब आप टीचर्स को पढ़ाती हैं, तो ये सही मायने में आपके लिए एक प्रमोशन है।
हाँ।
बट टीचर्स जो ऑलरेडी काफ़ी कुछ जानती हैं, उन्हें अपने जो एग्ज़िस्टिंग स्तर से ऊपर लेकर जो आप स्तर पे लेके जा रही हैं, ये बताता है कि आप खुद भी कितनी अ, भाषा को लेके कंफर्टेबल हैं, आप खुद भी कितनी एक्सपर्ट है भाषा को लेकर, आप खुद कितना कुछ जानती हैं कि आज आप दूसरों की मदद कर रही हैं।
हम्म। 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 जी। जी।
तो अ, आपके जो दोस्त से आपने अ, प्रेरणा ली थी, कहीं I think आप भी उसको आप लाइफ में यूटिलाइज़ कर रही हैं।
हाँ।
ये बहुत अच्छी बात है।
हाँ।
तो
और मैं भी अ, वही कहती हूँ पूनम जी कि जब मैं कक्षा में जाती हूँ, कक्षा में जब मैं प्रवेश करती हूँ तभी एक अ, जैसे कहते हैं ना कि एक लहर सी अ, आ जाती है और मैं हँसते मुस्कुराते हुए उनका अभिवादन करती हूँ, उनको भी सुप्रभात कहलाती हूँ उनसे।
हम्म। वाओ। जी। जी जी जी।
और जब शुरू हो जाती हूँ तो वो थोड़ी देर तक अ, जो भी वहाँ पे बैठे हैं पुरुष स्त्री जो भी हों, अ, एक पल के लिए देखते रहते हैं।
जी।
फिर मैं बोलती हूँ क्या हुआ, तो बोलते हैं मैम हम आपसे एक प्रश्न करना चाहते हैं, आप सवेरे सवेरे भी इतनी खुश कैसे रहती हो?
<laughs>
<laughs> मैंने कहा शायद वो खुश रहना एक जैसे कहते हैं ना संतोषी महासुखी, सो मैं हमेशा जो भी है उसमें खुश रहती हूँ।
जी। वाओ।
तो शायद यही मेरे चेहरे पर मेरी बातों से <laughs> हाँ।
ये हमारी ऑडियंस को आपको बताना पड़ेगा मैम, कैसे कैसे, मतलब ये बहुत सीक्रेट ऑफ सक्सेस है। आज हम मतलब कोशिश करते हैं कि हम दुनिया भर का पैसा कमा लें, हम आ, मतलब हमारे पास ढेरों सुख सुविधाएँ हैं, हम हॉलीडेज़ पे भी चले जाते हैं, हम ऑफिस के मतलब काम को लेकर, घर को लेकर, बच्चों को लेकर हम इतने व्यस्त और कहीं ना कहीं इतने स्ट्रेस से गुजरते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
किस तरह से आप अपने आप को इतना खुश रख लेती हैं? मतलब ये आपके पैशन से आता है, भाषा के प्रति आप जो इतनी सेवा कर रही हैं, कैसे मैम ये आप बताइए।
अम, पूनम जी मैं कहना चाहूँगी कि जैसे कहते हैं ना कि स्काई is the limit, तो अ, अब आकाश की ओर आसमान की ओर देखोगे तो आपको लगेगा कि मैं तो कुछ भी नहीं कर पाऊँगी।
जी।
छोटे छोटे लक्ष्य रखिए अपने।
अच्छा।
हाँ, छोटे, बड़े नहीं।
ओके।
बड़े रखेंगे तो हो सकता है कि अगर जैसे अम, अगर 100% मुझे चाहिए तो मैं उसके लिए प्रयास तो करूँगी, उस प्रयास के चक्कर में क्या होगा, मेरा जो आज है वो भी उससे प्रभावित हो जाएगा।
जी।
हमेशा यही भावना रहेगी कि मैं नहीं कर पा रही हूँ, मैं क्या करूँ तो मैं सफलता प्राप्त करूँगी।
जी।
यह यह चीज़ जो अगर आपके मन में आ गई तो वो आपको मथने लगती है, आपको दुखी कर देती है, आपको वो पीछे की ओर खींचने लगती है।
वाह।
अगर आप वही कहोगे कि ये आज मैं हासिल कर लूँ, यही मेरे लिए बहुत कुछ है, मेरे बस छोटे-छोटे हैं अरमान, और उन्हीं अरमान के पीछे मैं अपने आप को खुश रखती हूँ।
<laughs> जी जी।
उससे मुझे आर्थिक सहायता मिल रही है कि नहीं, वो मेरा मोटिव नहीं है। मैं लग, मुझे लगता है कि मैं मानसिक रूप से खुश हूँ तो घर पर पूरा भी खुश रहेगा।
वाह।
और
I hope जो भी आज ये एपिसोड देख रहा है इससे ज़रूर हमें एक सीख मिलती है। uh, दो चीज़ें की ज़िंदगी में छोटी-छोटी खुशियों की जो अहमियत है, जो मायने हैं, वो हमारे लिए कहीं ना कहीं हम भूलते जा रहे हैं बड़े लक्ष्यों के चक्कर में। तो ज़िंदगी की जो छोटी-छोटी खुशियों की जो अहमियत है उससे आज हमें परिचित कराया है कामेश्वरी जी ने।
आर्थिक जो बहुत ज़रूरी है पैसा कमाना, ज़िंदगी में पैसा होना, बट उसकी जो दौड़ में हम लग जाते हैं, उसके पीछे जो हम आज अपना ख़राब कर रहे हैं, हमारी जो स्वास्थ्य है, हमारी जो मेंटल पीस है, उसे आज हम जो ख़राब कर रहे हैं, at the end of the day it's not worth it.
Correct.
तो <laughs> आपको चाहिए मेंटल पीस, सेटिस्फैक्शन, अच्छी रात की एक नींद की भाई मैंने आज बहुत अच्छा काम किया, मेरे आज का जो लक्ष्य था वो मैंने पूरा कर लिया।
हम्म। काम किया।
कहीं ना कहीं कामेश्वरी जी आपने मुझे बहुत मोटिवेट किया है, तो I am sure कि ये मैसेज हमारी ऑडियंस तक हम लेके जाने की भरपूर कोशिश करेंगे।
जी।
अ, इसी बात पे हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, हम बहुत ही एक खूबसूरत सा कॉन्वर्जेशन कर रहे हैं कामेश्वरी जी के साथ, जो कि ना भाषा के बारे में बट हमें लाइफ लेसन्स के बारे में भी बता रही हैं। कहीं मत जाइएगा, हम अभी वापस आते हैं। दूरदर्शन यादगिरी के हिंदी प्रोग्राम चमेली की इस प्रस्तुति में आपका फिर स्वागत है। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे डॉक्टर कामेश्वरी जी से, जिन्हें हम स्टूडियो में लेकर आए थे एज अ हिंदी और संस्कृत भाषा की एक्सपर्ट के रूप में। बट उनसे बात करने के दौरान उनकी पर्सनालिटी के बारे में ऐसी खूबसूरत सी परतें बाहर आई हैं जिन्हें जिन्हें मैं प्याज से कंपेयर करना चाहूँगी कि एक एक परत खोलोगे तो उसमें अलग अलग आप एक नई परत पाओगे। तो उनकी जो स्माइल है, उनकी जो खुश मिजाज पर्सनालिटी है, उनके राज से उन्होंने हमें आज रूबरू कराया, जो हमारी ऑडियंस के लिए एक बहुत ही इंस्पिरेशनल मैसेज है, एक बहुत ही खूबसूरत सा मैसेज है। ये लिख काफ़ी सारी कविताएं लिखती हैं, काफ़ी सारे शोध निबंध जो कि रिसर्च आर्टिकल्स हैं वो लिखती हैं। कई सारे इंटरनेशनल और नेशनल संस्थाओं से ये जुड़ी हैं। टीचिंग में लगभग छब्बीस साल तो आप भारतीय विद्या भवन से जुड़ी रही, बट आज भी टीचर्स को आप पढ़ाती हैं, उन्हें ट्रेनिंग देती हैं। तो हिंदी के प्रति, भाषा के प्रति आपकी जो सेवा है वो अब अब तक आपकी जो जर्नी है, आपका जो सफ़र है वो वो चालू है। <laughs> तो ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे कि आप किस तरह की कविताएं लिखती हैं और आपकी इंस्पिरेशन क्या है और और किस तरह के आप शोध निबंध भी लिखती हैं, हमें बताइए।
हाँ। हम्म। जी। जी, अम, कुछ बताऊं उससे पहले मैं सोच रही थी कि एक बात बताऊं कि अम, ज़्यादातर हम लोग फिज़िकल हेल्थ पर ज़्यादा ध्यान देते हैं, मगर मुझे लगता है कि मेंटल हेल्थ पर यदि हम ज़्यादा ध्यान दें तो आपका फिज़िकल हेल्थ भी ठीक रहेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल। <laughs>
और ऐसे ही आ, हम लोग ऐसे बैठे हुए थे, आ, अपनी पोती के साथ बैठी मैं उसको हिंदी का कार्य करवा रही थी, तो अचानक उसने पूछा, दादी आप इतनी खुश कैसे रहते हो?
जी। जी। अच्छा।
तो 11 साल की पोती मुझसे पूछती है कि दादी आप इतनी खुश कैसे रहती हो?
<laughs> वाओ।
तो अचानक मेरे मन में भी आया कि कुछ पंक्तियाँ मैंने गढ़ ली और उसको एक कविता का रूप मैंने दिया, तो वो मैं आपके लिए प्रस्तुत करना चाहूँगी।
जी। वाह! अच्छा। <laughs> बिल्कुल, बिल्कुल।
अध्ययनरत पोथियों में सिर गाढ़े, अध्ययनरत पोथियों में सिर गाढ़े, अबोध भोली भाली पोती पूछे, दादी कैसे रहती सदा खुश इतनी, बताओ तो जरा समझाकर हमें।
अच्छा, सो स्वीट। अच्छा। <chuckles>
सुलभ चंचलता में खोया मन, सुलभ चंचलता में खोया मन, अल्हड़पन बचपन नादानी में खोया तन, अंकों में उलझी बेसुध कन्या, मार्क्स,
जी। वाओ! अरे वाह! हाँ, मार्क्स। <chuckles>
अंकों में उलझी बेसुध कन्या, बाल सुलभ मस्ती से बेखबर दुलारी। आजकल का कितना प्रेशर रहता है, कभी प्रोजेक्ट कर रहे हैं, कभी टेस्ट हो रहे हैं, कभी कुछ चल रहा है।
अरे! हाँ। जी, जी, जी।
तो बाल सुलभ मस्ती से बेखबर दुलारी, तोड़ा उसके चैन को एक पल, तोड़ा उसके चैन को एक पल, संतोषी रहते सदा सुखी, सीखा हमने अपनों से यह सब, संग बैठ बुआ भाभी नानी चाची।
जी। हुँ, हुँ। अरे वाह!
हमारा जमाना अलग था, है ना?
<laughs> बिल्कुल जॉइंट फैमिली।
हाँ। <laughs> वर्तमान पीढ़ी, वर्तमान पीढ़ी होड़ा होड़ी में सब लगे, कोई टूट गया, कोई बिखर गया, कोई किसी को दबाकर आगे निकल गया।
<chuckles> बिल्कुल। जी।
प्रीतम की रेशम डोर कच्चे धागों में उलझ गई, रिश्ते निभाने की चाह है पर निभाने का नेम नहीं।
वाह! वाह!
बच्चे बूढ़े बाल सखा नर नारी सब रत हैं, बच्चे बूढ़े बाल सखा नर नारी सभी रत हैं अपनी दुनिया में।
<chuckles> ट्रू।
खो समरसता एकांत में चलते जा रहे हैं, दुख दर्द कुंठा व्यथा की पीड़ा तले।
वाओ!
अब शतरंज की बिसात नहीं सजती, अब शतरंज की बिसात नहीं सजती, गुट्टे कंचे सांप सीढ़ी सात पत्थर की बाजियाँ नहीं चलती।
अय्यो!
पहेलियाँ बूझने का समय नहीं और चुटकुले भी अब अटपटे से हैं लगते।
<chuckles> <chuckles>
रंगोली अल्पनाएँ त्योहार तक ही सीमित रह गए, कढ़ाई बुनाई कटाई सिलाई का काम नहीं। क्या से क्या हो रहा है दुनिया में, क्या से क्या हो रहा है दुनिया में, कहने को तो विकसित हो रहा जमाना, कहने को तो विकसित हो रहा जमाना, फिर सुख का विकास कहाँ हो रहा।
जी।
वाओ!
फिर सुख का विकास कहाँ हो रहा, बस शब्दकोश में स्थान पा बिखर रहा। बस शब्दकोश में स्थान पा बिखर रहा।
फैंटास्टिक, फैंटास्टिक! एक छोटी-सी बच्ची का सवाल को आपने इतनी खूबसूरत लाइन्स में आपने उसका और ज़िंदगी में ये जो हो रहा है, जो हमारी बचपन की यादें हैं, उसको इतनी खूबसूरती से निचोड़ के आपने इतनी सुंदर पंक्तियाँ लिखी है मैम।
हाँ।
I think कहीं न कहीं मेरे ऐसे शायद आँखें नम हो गई ये सोचकर कि आज के बच्चों पे हम इतना दबाव डालते हैं, इतनी उनकी जो बचपन की जो अ, मेमोरीज़ हैं, हम शायद बचपन में हमारी जनरेशन फिर भी बाहर जाती थी, दौड़ती थी, खेलती थी क्योंकि ट्रैफ़िक का इतना टेंशन नहीं होता था और आजकल तो <laughs> स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट में हम बच्चों को बड़ा कर रहे हैं।
<laughs> हाँ। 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 हुँ। आजकल। मैं होगा। हुँ।
इत बहुत खूबसूरत पंक्तियाँ लिखी है आपने, बहुत।
धन्यवाद। <laughs>
आप आपके पास तो संकलन होगा, आपने कई और भी पंक्तियाँ लिखी हैं।
अ, उतनी नहीं वैसे लिखी हैं।
जी।
अ, जैसे मैंने अभी आपको बताया सूत्रधार एक समूह है, उसके साथ जुड़ी हुई हूँ।
जी।
अ, समूह में क्या होता है कि हर दिन उनके जो अ, हेड हैं, समूह के जो एडमिन एडमिन होते हैं अ, बहुत खूबसूरत से उन्होंने अ, इस तरह से दिन को वो सजाते हैं कि तबीयत खुश हो जाती है।
जी। अच्छा।
कोई अ, सवेरे जो 4 पंक्तियाँ लिख के सुप्रभात कहते हैं, कोई एक चित्र भेजते हैं और उस चित्र पर जो है चित्र चिंतन जैसे कहते हैं, चित्र चिंतन बना के वो कहते हैं कि चलो भई मैंने ये कविता प्रस्तुत की, अब आप प्रस्तुत करो।
<chuckles> अच्छा, वॉव! जी, जी। अरे वाह!
तो मुझे लगता है कहीं न कहीं अ, जैसे अम, अगर खाली बैठे रहो, खाली घ दिमाग शैतान का घर, बेकार की बातों में हम उलझ जाते हैं।
शैतान का घर, बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल।
उससे अच्छा है कि समूह खोलो, उसमें जो चित्र चिंतन आया है आज के लिए वो देखो, किसने सुप्रभात की पंक्तियाँ कितनी अ, सुंदर ढंग से अच्छे त लिखा है उसे पढ़ो और फिर लगता है कहीं न कहीं कुछ पंक्तियाँ हमारे भी दिमाग में आ जाती हैं।
वॉव! जी, जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
हाँ, फिर उनको कलमबद्ध करो और फिर 2-4 बार पढ़ो, फिर लगे कि नहीं ये शब्द नहीं, इ इस शब्द को हम जोड़ेंगे तो अच्छा रहेगा।
<laughs>
इस तरह से करते-करते शायद मैं अभी अ, ये कहूँगी कि अभी मैं नौसिखिया हूँ, सीख रही हूँ कविताएँ लिखना।
अरे वाह! अरे वाह! <laughs> ये तो आपका बड़प्पन है मैम कि आप बोल रही हो आप अभी भी सीख रहे हो।
<laughs> सीख रही हूँ।
बट इतनी खूबसूरती से जो आपने ये कप अ, पंक्तियाँ अभी प्रस्तुत करी हैं, इससे ये पता चलता है कि हम जो आस-पास की दुनिया की जो ऑब्ज़र्वेशन पावर है, वो भी कहीं न कहीं शायद हम खोते जा रहे हैं।
<chuckles> हाँ। हुँ। हुँ।
अगर हम अपने आप से जुड़े रहें, अगर हम अपने आस-पास की दुनिया से, लोगों से जुड़े रहें, तो शायद हम अ, दुनिया की इस खूबसूरती को थोड़ा-सा और महसूस कर पाएँ।
हुँ। हाँ, हाँ।
तो ये आपने बहुत अच्छा एक उदाहरण दिया कि खाली नहीं बैठना चाहिए, फ़ोन भी आप यूज़ करो, ऐसा नहीं कि आप मना कर रहे हो फ़ोन यूज़ करने से, बट उसे किस you know किस चीज़ के लिए आप यूज़ करते हो, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है, उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है।
हुँ। हाँ। हाँ। यूज़ कर रहे हो, वो भी मायने रखता है। हाँ। और फिर मैं ये भी करती हूँ कि जो अ, इतने बड़े जैसे कहते हैं ना संसार में कितनी जगहों पे कितनी तरह से संगोष्ठियाँ होती रहती हैं।
जी। जी।
और क्योंकि बहुत सारे ग्रुप्स के साथ हम लोग जुड़े हुए रहते हैं, कहीं ना कहीं से एक वो फ्लायर आ जाता है कि यहाँ यहाँ पे इस संस्था में ये ये संगोष्ठी चल रही है।
जी। अ, अच्छा।
और यदि उनके जो विषय हैं, उपविषय हैं, उनको आप एक बार पढ़ो तो लगता है कि अरे मैंने इस पर तो कभी मैंने लिखा नहीं है, तो चला चलो अपना दिमाग लगाते हैं उसमें।
ओके। अच्छा। <laughs> जी।
तो मैं कभी भी जैसे कहते हैं ना कि एक जगह पे मैंने अपने आप को स्थिर नहीं कहा किया।
जी।
अगर हिंदी की मैं विशेषज्ञ हूँ तो मैंने हिंदी तक ही अपने आप को सीमित नहीं रखा।
अच्छा।
हाँ, तो मैंने हिंदी के साथ संस्कृत को जोड़ा, उसके साथ मैंने कंप्यूटर्स को जोड़ा, उसके साथ मैंने मैनेजमेंट को जोड़ा और <laughs> और फिर मैंने ये सोचा कि मेरी जो मेरे जो लेख हैं, मेरी जो प्रस्तुति है, वो कुछ निराली हो, कुछ विशिष्ट हो।
जी। वाह! अरे वाह!
तो क्योंकि जहाँ पे विशिष्टता होती है वहीं पे पहचान होती है, और जहाँ पे पहचान होती है वहाँ पे नाम होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
नाम कमाने की आवश्यकता नहीं है, अपने आप वो हो जाता है।
जी।
और फिर मैंने ये भी देखा कि जहाँ पे प्रस्तुत कर रही हूँ, पहले होता था जब कॉलेज में थी तो कोलीग्स होते थे, स्टूडेंट्स होते थे, जिनके साथ मैं बैठकर लेख लिखती थी कि दो तीन लोग बैठो, सब लोग किसी बात पर डिस्कशन करो और फिर शोध लिखते जाओ।
जी। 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 जी।
सब लोग अपने अपने पॉइंट्स लेके आओ और उन पॉइंट्स को मिला के एक अच्छा सा लेख बन जाता था।
जी।
अब कॉलेज छूटा, कॉलेज का माहौल छूटा, फिर सोचा कि अब कैसे लिखूंगी मैं ये शोध लेख वगैरह।
जी। <laughs> शोध लेख।
फिर मैंने सोचा कि जहाँ थम गए तो थम गए, आराम हराम है।
जी।
और फिर मैंने फिर अपनी सहेलियों से मैं मिलने लगी, अपने जो जूनियर्स होते हैं ना अपने कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में, उनके साथ मिली, अपनी सहेलियों के साथ मिली, फिर अपनी बहनों के साथ मिली।
<laughs> जी। जी, जी, जी। अच्छा। <laughs>
मैंने कहा चलो यार अपन लोग कुछ ऐसा माहौल बनाते हैं जहाँ पे आ, तुम कुछ करो हम कुछ करें और फिर लेख बन जाएं।
<laughs> जी, जी।
तो फिर मैंने फिल्मों को भी जोड़ा, सिनेमेटोग्राफी के बारे में मैंने लिखा।
अच्छा।
हाँ, हलधर नाग एक उड़ीसा के एक बहुत अच्छे कवि हैं, उनकी रचनाओं पर मैंने लेख लिखे।
जी।
फिर गुरु नानक जी को कभी मैंने पढ़ा नहीं था।
अच्छा। अच्छा।
हाँ, तो मैंने भक्ति काल जब पढ़ रहे थे हिंदी साहित्य का इतिहास, बहुत कम हम उनके बारे में जानते हैं, मगर जब ज़्यादा उनके बारे में पढ़ने लगो तो लगता है ना कि हर एक महान आत्माएं, महापुरुष सचमुच कितने महान कार्य कर गए हैं, मगर हम जैसे ऊपरी ऊपरी तौर पर तो पढ़ लेते हैं, काम चला लेते हैं, और जब उनको आप अच्छे से पढ़ने लगते हो तब लगता है कि हाँ, हमने कितना कुछ उनके बारे में हमें पढ़ना था, हमने तो पढ़ा नहीं।
जी। जी। <chuckles> हम नहीं जानते। ट्रू, ट्रू, ट्रू।
तो देर आए दुरुस्त आए, अभी कम से कम पढ़ रही हूँ।
<laughs> पर आपकी ये जो कहीं न कहीं से किसी न किसी तरह से आपकी अ, ये जो अ, नेचर है कि मुझे सब कुछ सीखना है, मुझे जानना है, ये बहुत काबिल-ए-तारीफ़ है।
<laughs> हम्म।
और the beauty is कि आपने इसको टेक्नोलॉजी के साथ जोड़ लिया।
हम्म।
मतलब क्योंकि आज जैसे आपने बताया कि गूगल एक हमारे सामने एक दुनिया खोल रखी है गूगल ने, तो गूगल में सारा कुछ इन्फॉर्मेशन मिल जाता है, तो टेक्नोलॉजी के साथ आपने खूबसूरती से इसे जो मिलाया है, I think वो बहुत अ, मतलब ब बहुत अच्छी बात है।
हम्म।
योर आप समय के साथ-साथ चलना चाह रही हैं, समय के साथ-साथ आप अपने आप को भी प्रोग्रेस करना चाह रही हैं।
हाँ। हम्म।
तो अगेन ये बहुत ही हमारी ऑडियंस के लिए बहुत खूबसूरत एक मैसेज है।
हाँ। और पूनम जी, मैं ये भी करती हूँ कि व्हाट्सएप में वैसे तो बहुत सारे मैसेजेस फॉरवर्ड मैसेजेस होते हैं, फॉरवर्डेड मैसेजेस, मगर मैं करती हूँ ये कि थोड़ा समय निकालती हूँ और जिन समूह से जो ज्ञान की बातें हैं उनको मैं निकालती हूँ और उनको स्टार करके पहले अपना एक मैंने एक इंडिविजुअल अपना एक समूह बनाया है, उसमें मैं पहले ट्रांसफ़र करती हूँ।
जी। जी। ओके। अच्छा। अच्छा।
फिर मैं पहले जब कॉलेज में थी तब मेरे पास इतने सारे साधन नहीं थे, तो नोटबुक्स में मैं इनको बैठ के लिखती थी।
जी। अरे वाह!
और <laughs> जब कभी पढ़ाने का कभी सिलसिला चला तो कभी स्टूडेंट्स बोलते थे कि मैम आज हम लोग ये नहीं कुछ अलग पढ़ाइए ना मैम।
अच्छा।
तो अब अलग पढ़ाने का मतलब अगर हम लोग गपशप करने लगेंगे तो समय की वो तो बर्बादी है।
बिल्कुल।
मैं क्या करती थी कि इन नोटबुक्स में जिनमें मैं लिखती थी, पेपर कटिंग्स वगैरह रखती थी जो अच्छे लगे मुझे, उनको मैं ये सब बना के रखती थी।
जी। जी। सँभाल के रखते थे।
और जब विद्यार्थी बोलते थे कि मैम आज हमको ये करने का मन नहीं कर रहा है, कुछ और करते हैं, तो उस समय पर मैं ये सारी चीज़ें उनको पढ़कर सुनाती थी।
जी। वॉव!
तो बोलते थे कि मैम देखिए आपकी कक्षा में जब पढ़ा रहे हो तो तो पढ़ा ही रहे हो, जब नहीं पढ़ा रहे हो तब भी आप पढ़ा रहे हो, बहुत सी नई चीज़ों के साथ हमें अवगत करा रहे हो।
जी। पढ़ा रहे हो। <chuckles> बिल्कुल, और इसके लिए आपको खुद पहले से कितना लंबा प्रिपरेशन करना होता है।
हाँ। यस।
तो इससे ये भी पता चलता है कि आप जैसे बता रहे थे कि कुछ अगर हम अलग करें, तो उससे नाम होता है, उससे पहचान होती है, उससे खुद को भी एक मज़ा आता है।
हाँ। हम्म। हाँ। <chuckles>
खुद को भी मतलब बच्चों को भी ये लगता है कि अरे वाह! मतलब केवल पढ़ना ही सब कुछ नहीं है, अपने पैशन को भी फ़ॉलो करना, अपने उस सपने को भी आगे ले जाने के लिए पहले से कितनी जो मेहनत करनी होती है, आज वो उसका आप एक बहुत खूबसूरत सा एक कल्मिनेशन हो जिसको हम बोलते हैं।
हाँ। हम्म। है।
तो बहुत अगेन ज़रूरी है कि आप अपना करियर बनाइए, आप नौकरी करिए, आप दुनिया की जो आपकी कंपल्शंस हैं उसे तो पूरा करिए, बट इतना जुड़े रहिए अपने आप से कि आप खुद को ये पता कर सको कि आपका पैशन क्या है, कि आप सचमुच क्या करना चाहते हो, और वही आपका प्रोफेशन बन जाए तो ग्रेट।
हम्म। हाँ। <laughs>
बट अपने पैशन को फॉलो करिए और अपनी इस एक जो इच्छुकता है उसको जागरूक रखिए, उसे कभी <laughs> मतलब सेटल सेटल मत होने दीजिए, ख़त्म मत करिए।
हाँ। <laughs> खत्म नहीं होना चाहिए। नहीं। हाँ, हाँ, हाँ।
तो दुनिया की दौड़ में हम शायद कहीं ना कहीं पीछे छोड़ जाते हैं उसे।
हाँ।
मैम कोई और अगर कविता आपने लिखी है तो प्लीज़ सुनाइए, मतलब बहुत मज़ा आया है वो सुनकर।
हाँ। <laughs> और कभी ऐसे हुआ शायद उम, घर में बैठे-बैठे अम, अचानक सा लगता है कि है म अप- मेरा जो नाम है उसको मैं थोड़ा सार्थक बनाऊं। कविता में कबीर दास लिख गए, रहीम जी लिख गए, तो मैं भी क्यों ना अपने बारे में कुछ लिखूं।
अरे वाह! ये शायद आपका पीएचडी का भी टॉपिक था, कबीर दास और सूरदास के दोहे।
हाँ, हाँ, सूरदास और तुलसीदास का मेरा कंपैरेटिव स्टडी था।
वाओ!
लीलाओं की परिकल्पना पर मैंने तुलनात्मक अध्ययन किया।
वाओ! <laughs>
<laughs> तो मैंने एक छोटी सी कविता लिखी है जिसमें मैं नारी के बारे में बताते हुए फिर अंतिम पंक्तियाँ अपने बात पे आ जाती हूँ।
जी। फैंटास्टिक।
तो मैंने लिखा है, देखिए, हाँ मैं नारी हूँ, हाँ मैं नारी हूँ, सहज स्वाभाविक सद्व्यवहार मेरा, सहज स्वाभाविक सद्व्यवहार मेरा, अबला नहीं सबला हूँ मैं, अबला नहीं सबला हूँ मैं, हाँ मैं नारी हूँ।
वाओ!
आचार व्यवहार में भिन्नता नहीं, आचार व्यवहार में भिन्नता नहीं, मायके ससुराल का मान रखती हूँ मैं, माँ बहन सास बेटी दादी मौसी हूँ मैं, माँ बहन सास बेटी दादी मौसी हूँ मैं, सती सावित्री अनुसुईया भी हूँ, सती सावित्री अनुसुईया भी हूँ, पतिव्रता कहलाती हूँ, हाँ मैं नारी हूँ।
सुपर्ब।
मनु, मनु और श्रद्धा भी मैं हूँ। मनु यहाँ पे लक्ष्मीबाई के लिए है, झांसी लक्ष्मीबाई।
जी। जी।
तो मनु और श्रद्धा भी मैं हूँ, कभी बन जाती चंडी तो कभी काली मैं।
वाह!
कभी कभी गुस्सा आ ही जाता है ना, बिल्कुल।
बिल्कुल। <laughs>
<laughs> कभी बन जाती चंडी तो कभी काली, कभी सौम्या तो कभी भारिया।
वाओ!
अदम्य साहस की मिसाल हूँ मैं, लता तन्वी वनिता बनकर कभी शालिनी का पर्याय बन जाती हूँ मैं।
How nice.
स्नेह प्रेम ममता का प्रतिरूप हूँ मैं, स्नेह प्रेम ममता का प्रतिरूप हूँ मैं, अनोखा रूप है मेरा, निराला अंदाज है मेरा।
सतत कार्यरत, सदा व्यस्त, रहती व्यवस्थित हूँ मैं। वेरी वेरी क्या बोलते हैं ना, व्यवस्थित रखती हूँ अपने आप को।
या, या। बिल्कुल, बिल्कुल।
<laughs> जिसके नाम में ही काम है, जिसके नाम में ही काम है, ऐसी कामेश्वरी हूँ मैं।
आ कामेश्वरी हूँ मैं। <laughs> फैंटास्टिक।
<laughs> या
कितनी खूब आप शब्दों को इतना खूबसूरत अंदाज से पिरो लेती हैं, मतलब सब कुछ एक कविता में एक औरत के जो प्रतिरूप को लेकर आपने ये जो कविता लिखी है, it's beautiful, beautiful.
thank you, thank you.
और इसी तरह से आपने अपने नाम को भी ज़िंदा रखा है, कबीर दास, सूरदास से इंस्पिरेशन लेते हुए।
हाँ।
Good idea.
या thank you.
Ma'am, शोध आर्टिकल्स के बारे में भी बताइए, जो रिसर्च आर्टिकल्स हैं, तो आप, आपका उसके प्रति झुकाव कैसे आया?
हाँ। हाँ, अब पता नहीं वो अ, एक तरह से मुझे लगता है विशिष्टता ही मेरी विशेषता है।
अच्छा।
हाँ। <laughs> जो आम है, जो कॉमन है, वो तो कॉमन है ही, उसमें मैंने कुछ करने का नहीं है।
<laughs> जी।
जो निराली चीज़ है, जो अनोखी है, उसके लिए आपको समय लगना है, आपको अ, आपको समय निकालना होता है।
ट्रू।
तो अ, जैसे 24 घंटे किसी के लिए भी बस नहीं है, वैसे देखा जाए तो।
बिल्कुल।
और यही हम टीवी देखते हुए अपना समय हम गुजार सकते हैं।
जी।
तो जब सेवानिवृत्त हो गई थी, उससे पहले भी मैंने हमेशा विविधता को ही अपना अपने साथ रखा है।
जी।
तो मैंने जैसे बताया आपको कि management, Ramayana a handbook of management, इस पर मैंने शोध लेख लिखा अपने सहकर्मी के साथ मिलकर।
वाह! अच्छा।
हाँ, और फिर एक बार ऐसा हुआ कि हम लोगों ने हमारे ही कॉलेज में एमबीए डिपार्टमेंट है, अ, उन्होंने एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस किया, पहला इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस।
जी। जी।
तो उन्होंने बोला कि उसमें भी आप कुछ लेके आ सकते हो। फिर सहकर्मी के साथ बैठ के हमने बात की, तो उन्होंने कहा कि चलो हम लोग लिखते हैं market intelligence the Chanakya way.
Wow!
Market intelligence the Chanakya way, क्योंकि चाणक्य चंद्रगुप्त उन्होंने तो बहुत पहले, हाँ उनकी नीति बहुत प्रसिद्ध है, अर्थशास्त्र कहते हैं कि Kautilya Arthashastra is one of the main source of Indian economy वगैरह।
जी। उनकी नीति बहुत हाँ। जी। बिल्कुल।
तो आ, मैंने कहा ये तो बहुत बड़ा टॉपिक है, इसको हम कैसे व्यवस्थित करें।
टॉपिक है, हाँ।
फिर कम से कम हम लोगों को 20-25 दिन लगे उसका प्रारूप बनाने को कि किस तरह से लेख लिखा जाए।
उफ़!
और मुझे लगता है पता नहीं हमने कितनी किताबें पढ़ी, एक धुन की तरह, पागल की तरह हम लोग लग गए।
वॉव! <laughs>
और फिर बैठे उसका आलेख बनाने के लिए, आलेख बन गया। फिर उसके बाद उन्होंने बोला कि अगर इसका आप लोग पीपीटी बनाते हो तो प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा रहेगा, और क्योंकि मैनेजमेंट है, बहुत दूर दूर से लोग आएंगे, बहुत अच्छा लगेगा।
जी।
हमने कहा हम भाषा विभाग वाले अगर पीपीटी भी बनाएंगे तो बहुत नॉर्मल सा रहेगा, बेसिक सा रहेगा।
बेसिक हाँ।
तो हमने बोला फिर भी चलेगा, चलो हाँ ये हमारी तरफ से है, हाँ कंटेंट इम्पॉर्टेंट है।
कंटेंट इम्पोर्टेंट है।
फिर हमने उस पर पीपीटी बनाया, फिर उसको दो तीन बार फिर उसका ये किया। फिर जब हम लोगों का सिलेक्शन होने वाला था तो आ, बोले कि बहुत सारे लोग आ गए हैं अब प्रेजेंटेशन के लिए, तो रूम्स बनाए गए, डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स बनाए गए।
जी।
फिर सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स आए थे वहाँ पे भी, फिर उन्होंने हमारा प्रेजेंटेशन सुना। तो फिर उन्होंने पूछा कि आप लोग कौन से विभाग से हो? हमने कहा हम भाषा विभाग से हैं।
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि आ, ये आप ही ने लिखा है लेख? मैंने कहा हाँ हम ही ने लिखा है। तो बोले कि आपने कौटिल्य अर्थशास्त्र पढ़ा है? मैंने कहा हाँ पढ़ा है मैम। और फिर मेरे पास की थी किताबें, मैंने निकाल के उनको दिखाई। तो बोले कि ताजुब हो रहा है कि मैंने अभी तक पूरा नहीं पढ़ा, आपने कैसे पढ़ा? हमने कहा हमको तो प्रस्तुति देनी थी, आप लोग कौन सा प्रश्न कैसे करोगे नहीं पता, तो हमने उसमें से दिया।
<laughs> हाँ। Wow!
आप विश्वास नहीं करोगे पूनम, उस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में हमारे पेपर को सेकंड प्राइज मिला।
Wow!
<laughs> So our paper was adjudged as the best, second best paper.
Fantastic! Fantastic!
<laughs> और फिर ऐसे ही मुझे मेरी मुलाकात हुई थी एक संगोष्ठी में ही मैंने लिखा था एक प्रपत्र संस्कृत में यात्रा वर्णन।
Awesome! अच्छा।
संस्कृत साहित्य यदि आप पढ़ोगे तो उनमें बहुत सारी यात्राओं के बारे में आपको वर्णन मिलेगा।
जी।
तो उस वर्णन को लेकर एक आलेख लिखा और मैंने उसको प्रस्तुत किया।
जी।
तो उसमें एक अभी मैं उनका डेजिग्नेशन भूल रही हूँ, तापस चक्रवर्ती हैं, वो आए थे छत्तीसगढ़ से, वो सेंट्रल गवर्नमेंट में एम्प्लॉयड हैं।
जी। अच्छा।
तो वे आए थे, वो ट्रैवलॉग्स लिखते हैं।
ओके।
तो उन्होंने कहा कि आपका जो यात्रा वर्णन के ऊपर आपने जिस तरह से लेख पढ़ा है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं आप अपनी किताब आपको मैं एक भेंट दूँ।
अरे वाह!
मैंने कहा कि कितनी अच्छी बात है, आप कौन?
हाँ।
तो उन्होंने अपना परिचय दिया और उन्होंने कहा जैसे ही मैं छत्तीसगढ़ जाऊंगा मैं आपके लिए किताब भेजूंगा।
अच्छा।
तो उन्होंने एक किताब अपनी भेजी।
How sweet.
तो उसमें उनको आदत है कि जहाँ कहीं भी जाते हैं यात्रा पे, एक छोटा सा बेल्ट अपने लिए वो सिलेक्ट कर लेते हैं कि उन पे जाएंगे, उस चार पाँच छः प्रांतों को देखेंगे, वहाँ का पूरा वर्णन आपको मिल जाएगा।
<chuckles> जी। जी।
जैसे एक छोटा सा गाइड हो कि माने आप अगर एयरपोर्ट में उतरते हो तो आपको कैसे जाना है, बस स्टॉप पे उतरोगे तो कैसे, रेलवे स्टेशन पे कैसे।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो he will give you the complete information कि कौन से होटल में रुकना है, कौन कौन सी जगहें देखनी है, वो वो जगह किसके लिए प्रसिद्ध है, ये सारी चीज़ें।
जी। अच्छा। अच्छा।
तो उन्होंने वो किताब दी तो मैंने उसको पूरी तरह से मैंने पढ़ लिया।
फिर पढ़ने के बाद ऐसे हुआ सिलसिला कि बेंगलुरु में एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ, उसमें उन्होंने अ, शायद ट्रैवलॉग्स के ही बारे में उन्होंने कहा कि आप प्रस्तुत करो।
जी। अच्छा।
मैंने कहा जैसे कहते हैं ना कि भगवान पहले मेरे पास एक चीज़ लेके आया और उसी को प्रस्तुत करने के लिए फिर कह, कह रहा है।
<laughs> जी।
फिर मैंने कहा कि तापस चक्रवर्ती जी के ही किताब के बारे में मैं लिखूंगी और मैंने अपना पूरा आलेख उनके यात्राओं के बारे में लिखा, उनकी भाषा शैली वगैरह के बारे में लिखा और मैंने प्रस्तुत किया।
अच्छा। अरे वाह! जी।
और उस समय पर मुझे उस इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में बेस्ट पेपर अवार्ड मिला।
क्या बात है! <laughs> अवार्ड्स की बात कर रहे हैं तो I am sure ma'am कि आपकी शब्दों का ये जो माया जाल आप बुनती हैं, उसको लेकर काफ़ी आपको अ, अवार्ड्स वगैरह से नवाज़ा गया होगा तो अ, उसके बारे में भी हमें एक छोटा-सा झलक दीजिए।
<laughs> <laughs> हाँ।
<laughs>
<laughs> अ, अभी हाल के बारे में यदि बात करूँ तो मुझे अ, इसी वर्ष में अ, दो अ, अवार्ड मिल चुके हैं। एक है चाणक्य अवार्ड मिला है, चाणक्य सम्मान से नवाजी गई हूँ, ये हिमाचल कला केंद्र वालों ने दिया।
जी। जी। अच्छा।
और एक ह्यूस्टन वालों ने मुझे दिया है काव्य भूषण अ, सम्मान।
क्या बात है!
<laughs> और ऐसे ही मुझे सबसे पहला जो अवार्ड था मेरा वो 2004 में मिला, B N Shastri memorial award.
<laughs> जी।
अ, मेरा प्रोत्साहन विद्यार्थियों के लिए मैं किस तरह के कार्य करती रहती हूँ वो उन्हें पता चला और उन्होंने कहा कि अ, इनको B N Shastri memorial award मिलना चाहिए।
फैंटास्टिक।
और फिर 2012 में शायद मुझे लायंस क्लब ऑफ चर्लापल्ली वालों की तरफ से बेस्ट टीचर अवार्ड मिला।
वॉव!
और फिर उसके बाद I L D C M P award मिला, ए के एस अवार्ड के लिए मुझे नामांकित किया गया।
जी।
और अम, अब पता नहीं ऐसे <laughs>
ऐसे तो <laughs> आप आप शायद थोड़ा-सा संकोच कर रही हैं अपने बारे अपनी तारीफ़ करने में, बट अ, ये एक बहुत ही अ, फ़ाइन एग्ज़ाम्पल है कि किस तरह से अ, आपकी एक रिकॉग्निशन है सोसाइटी में, किस तरह से भाषा को लेकर जो आप अ, आप आज जो सेवाव्रत कर रही हैं, सेवा जो आप कर रही हैं भाषा के प्रति अ, वो उसकी कितनी सराहना है अ, पब्लिक में।
करने में। या हम्म।
तो ये बहुत अगेन इंस्पिरेशनल है। तो अ, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया कामेश्वरी जी कि आज आप दूरदर्शन के स्टूडियो में आई, आज हमारे साथ जुड़ी, इतनी अच्छी मज़ेदार आपने कविताएँ सुनाई।
जी।
कितना आपका लगाव है भाषा को लेकर, भाषा की इस प्योरिटी को लेकर, उसके सही उच्चारण को लेकर। आप चाहती हैं कि भाषा स्पेसिफिकली हिंदी जिससे आप काफ़ी जुड़ी रही हैं, उसे आप अ, देश के कोने-कोने में हर बच्चे के अ, मुख से निकलते हुए ज-, जो आपका स्वप्न है, जो आप देखना चाहती हैं, वो मतलब उसको हम सैल्यूट करते हैं।
हाँ, हाँ। जी।
<laughs> इत, इतनी आपने अपना पूरा जीवन व्यतीत कर दिया भाषा, अ, के, भाषा को आगे ले जाने में, और, अ, मुस्कुराकर प्रेम से बच्चों के साथ आप जुड़ी रही, टीचर्स के साथ आप जुड़ी रही।
हाँ। जी।
अ, और और पता नहीं इसी को शायद आपने अपनी खूबसूरती का, सुंदरता का, खुश रहने का राज जो बनाया है, वो हमारी आज ऑडियंस के लिए एक बहुत ही खूबसूरत सा मैसेज है। मैं पर्सनली बहुत इंस्पायर हुई हूँ और मैं चाहती हूँ कि आज जो हमारी ऑडियंस ये एपिसोड देख रही है, जो भी कामेश्वरी जी ने बताया, जैसे बोलते हैं ना रीड बिटवीन द लाइंस, ज़रूर उनकी बातों को सीरियसली लीजिए। ज़िंदगी की छोटी छोटी खुशियों के प्रति उनकी जो उनका जो मैसेज है उसे बहुत ही ध्यान से सुनिए, उसे अपनी ज़िंदगी में और अपनी आत्मा में, अपने दिनचर्या में उसे उतारने की कोशिश करिए। और फिर देखिए जिस तरह से कामेश्वरी जी बोलती हैं कि उनकी पोती ने एक दिन उनसे पूछा कि दादी आप खुश कैसे रहती है, आसपास के लोग आपसे पूछने लगेंगे कि खु-, इतना खुश कैसे रह लेते हो। <laughs> अल्टीमेटली हमें ज़िंदगी में और चाहिए क्या?
क्या, वही तो।
बिल्कुल। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद कि आज आप दूरदर्शन के स्टूडियो में आए, हमारे साथ इतनी मज़ेदार बातें करी। बहुत अच्छा लगा आपकी कविताएं सुनकर, आपकी भाषा शैली को, और आपने जो हमें बहुत छोटे-छोटे लाइफ लेसन्स दिए वो सुनकर। अ, हम चाहते हैं कि आपका जो प्रेम है भाषा के प्रति, आप जो इतनी मेहनत कर रही हैं, वो सदा इसी तरह बनी रहे। आप और भी प्रकाशित हो और भी ऐसे अंतर्राष्ट्रीय समूहों के साथ आप जुड़ें, भारत का नाम आप अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लेके जाएं और इसी तरह मुस्कुरा, अपनी मुस्कुराहट को फैला के रखिए।
जी।
बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
दूरदर्शन यादगिरी के चमेली की इस प्रस्तुति में हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अ, हमारी हमेशा ये कोशिश रही है कि हिंदी भाषा के जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे हम आपको रूबरू कराएं और देश में, हमारे शहर में जो ऐसे एक्सपर्ट्स हैं जो जिन्होंने अपने जीवन को यूटिलाइज़ करके अ, भाषा को एक नए स्तर पर ले जाने की जो कोशिश कर रहे हैं, अ, उनसे हम आप उन उन्हें आपके समक्ष लेकर आए। तो ये हमारी एक छोटी सी कोशिश रही है। ज़रूर देखिए चमेली का ये एपिसोड और हमें बताइए कि आपको कैसा लगा। तब तक के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, मिलते हैं अगले एपिसोड में। मैं पूनम गोलेछा आपसे विदा लेती हूँ। Thank you.